आज में आपको तिल के लड़ू को नाना बता रही हूं यह तिल के लड़ू किसी के special फर्माइश में हैं तिल के लड़ू जिसमें कि मैंने मावा नहीं डाला यदि घर पे मावा गी है तो क्या हम लड़ू नहीं बनाएंगे बनाएंगे और मावे से अच्छी त्रे बाइंड हो जाते हैं पर हमने आटा डाला है आटे में हम घी में लाएंगे अब आप देखिए इसमें क्या-क्या मैंने डाला यह तिल है यह बूरा रिचीनी है या बूरा ले लीजिए पिसीवी चीनी यह है थोड़ा सा सिका हूँ आटा करीब त तो यह लड़ू चीना डालके अच्छी तरह बंच जाएंगे अब मैं इसको कड़ाई में तिल को डालने ही हो सिखने के लिए जब सिख जाएंगे तो मैं इसको पीस हूँगी जब यह गोर्डन यलोग जाएंगे तब समझे सिखने और इंडी खुश्कू भी आएगी जिससे आपको पता चल जाएगा कि तिल अच्छी तरह सिखने हैंगे क्यों अपने को में बींचने के खुर्ड़ जोड़ा को घुर्डु अजांगेक चिने के लिए जीए प्विक्सी ने विल जरोलोगी यह ऐए उक्यु पाउडर रखा है अदो यह फ्रें थोरा सा घी मिलागे अच्छी तरह से फिर इनके मना युंगी लट्डू बनाते समय चुकि आपसे बैंडिंग नहीं हो पाईगी माबा नहीं है इसलिए हम दूद का छीटा लगाते जाएंगे और लट्डू बनाते जाएंगे अब मैंने इसमें थोड़ा घी मिला दिया और इसको चला चलाना पड़ेगा इसको घी पिल्लावा डाला है ताकि इसको थोड़ा पैंडिंग जाए गी इसलिए डाला है गी नहीं भी डाले कि मैंने इसमें थोड़ा आठा मिला आठे का सिका वह आठा डाला है और सिके वह अब मैं इसका लर्लू बनाने जानी हूं इससे थोड़ा सा दूद का छीजा लगा लेते हैं जीजी लेड़ू तरियाने खाईए और भरवाले बच्चों भी बढ़ों को भी सबको खिलाईए शर्दियों में बहुत लाबकारी है दिल के गुण इतने अच्छे हैं कि आप सर्दियों में खाएंगे शरीर को ताकत भी देता है और इसमें जो इससे गर्मी भी आती है शरीर में इसको खाईए बहुत फाइदा करेंगे अब मैं आगली रसिप के साथ फिर आपके सामने आगे तब तक के लिए नमस्कार